जय महाकाली मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज बहुत ही अद्भुत वस्तु आप लोगों के समक्ष लेकर आया हूँ, जिसके प्रयोग से आप अपने शत्रुओं का नाश कर सकते हैं, शत्रुओं से stambhan कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने pili gunja का नाम सुना होगा कि pili gunja कितनी रेयर होती है और कितनी चमत्कारी होती है। दोस्तों, pili gunja अपने आप में बहुत ही चमत्कारी मानी जाती है। इसमें विशेष प्रकार के गुण होते हैं जो कि शत्रु stambhan के काम करती है। दोस्तों, जो पीताम्बरी माता मतलब माँ baglamukhi की जो आराधना करने वाले लोग होते हैं, वो भी इस माला के विषय में बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि इस माला का क्या उपयोग होता है और किस प्रकार से यह जादुई रूप से लोगों की रक्षा करती है शत्रुओं से। दोस्तों, pili gunja mala, इस माला में माँ पीताम्बरी मतलब माँ baglamukhi देवी का वास होता है, जिसके प्रयोग से समस्त प्रकार के शत्रुओं का नाश किया जा सकता है और समस्त प्रकार के शत्रुओं का stambhan होता है। दोस्तों, इस माला को, इस अभिमंत्रित माला को, मतलब इस माला को विधिवत माँ baglamukhi मंत्र से सिद्धिकरण करके अगर जो व्यक्ति अपने घर में रखता है या धारण करता है, उस व्यक्ति में चमत्कारी रूप से शत्रुओं को पराजित करने की शक्ति उत्पन्न होती है, जिससे कि बड़े से बड़ा वार किया गया अगर शत्रु का जादू टोना, भूत प्रेत बाधा या किसी भी प्रकार का मारण तंत्र तक किया अगर गया होगा शत्रु ने आपके ऊपर, तो उसका काट होगा। काट होने के साथ साथ माँ baglamukhi की शक्ति से उस व्यक्ति पे पलट बार भी होगा। मतलब टोना पलटने की जो क्रियाएं होती हैं वो सभी शक्तियां इस माला में होती हैं। दोस्तों, baglamukhi माता विशेष होती हैं शत्रुओं के शमन के लिए। जिस व्यक्ति पे माँ baglamukhi का हाथ होता है उसको शत्रु कभी भी पराजित नहीं कर सकता है। तो दोस्तों, ये माला बहुत ही चमत्कारी होती है जो कि शत्रु के stambhan का कार्य करती है। माला को धारण करने व जाप करने से माँ पीताम्बरी baglamukhi जी की कृपा स्वयं में प्राप्त होती है। सभी प्रकार के तांत्रिकी, सभी चारक कर्मों का, क्रियाओं का विनाश होता है। इस माला को धारण करने से शत्रु आपके सामने टिक नहीं पाता, बोल नहीं पाएगा, आपका सामना नहीं कर पाएगा, आपके प्रति षड्यंत्र नहीं रच पाएगा। इस माला को धारण कर आप समस्त प्रकार के शत्रु संबंधित कष्टों से निवृत्त पा सकते हैं और हर क्षेत्र में विजय प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये माला बहुत चमत्कारी होती है जो कि safed gunja होते हैं। safed gunja एक अलग गुंजा होते हैं जो कि काफ़ी रेयर होते हैं। इन गुंजाओं को काफ़ी वर्षों तक रखने के बाद इसमें एक पीलापन आ जाता है। ये पुराने गुंजा कहलाते हैं।
इन गुंजा का प्रयोग पुराने समय से ही तंत्र और मंत्र में किया जाता है। ये गुंजा आज के समय में असली मिलना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन कोशिश करेंगे तो ये मिल जाएगा। दोस्तों, असली safed gunja या gunja की मला आप हम लोगों से अभिमंत्रित करके प्राप्त कर सकते हैं, जो कि जीवन को आपके बदल सकती है और शत्रुओं से आपको बचा सकती है। दोस्तों, shatru shaman के लिए इसको विशेष माना जाता है और विशेष तरह से शत्रुओं से रक्षा करने का ये कार्य करता है। दोस्तों, इसको विशेष तरह से सिद्धि किया जाता है कुछ विशेष दिनों में और विशेष मुहूर्तों में। ऐसे में सिद्धिकरण करके इस माला का यदि प्रयोग आप लोग करते हैं तो चमत्कारी रूप से शत्रु का शमन होता है और शत्रु का नाश होता है। शत्रु किसी भी प्रकार का यदि आपके ऊपर वार करता है तो वो बार पलट जाता है और शत, उस शत्रु को जाकर वापस लग जाता है। दोस्तों, इस माला को धारण करने से आपके अंदर विशेष प्रकार की vashikaran की शक्ति भी आपके अंदर उत्पन्न होती है, जिससे लोग वशीभूत होते हैं और आपका मान सम्मान हर क्षेत्र में बढ़ने लगता है। दोस्तों, यदि आकर्षण मंत्रों से सिद्धिकरण करके safed gunja की मला, pili gunja की मला यदि आप लोग धारण करेंगे तो चमत्कारी रूप से vashikaran की शक्ति आपके अंदर उत्पन्न होगी, जिससे सामने वाला व्यक्ति आपसे आकर्षित होगा और शत्रु भी मित्र धीरे धीरे बनने लगेगा। दोस्तों, ये मालाएं बहुत विशेष होती हैं। तंत्र की शक्तियों से इनको जागृत किया जाता है, तत्पश्चात इसको धारण करवाया जाता है। दोस्तों, ऐसी उत्तम मालाएं आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि विशेष प्रकार के तंत्रों से अभिमंत्रित करके आप लोगों को दी जाएगी। धन्यवाद मेरे दोस्तों। हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा।